Hello everyone, Jharkhand marathon part third में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग आगे के और भी महत्वपूर्ण प्रश्न को सॉल्व करने वाले हैं विदाउट ऑप्शन। आपके पास ऑप्शन नहीं दिए जाएंगे, आप सिर्फ गेस कीजिएगा इसका आंसर, ठीक है। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 81 से, जो है आपका कि देश के कुल संचित कोयले के भंडार में झारखंड का प्रतिशत कितना है या फिर क्या है। तो झारखंड का टोटल प्रतिशत जो है वो आपका लगभग 36% है या मैक्सिमम कहे तो 40% तक हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि टाना भगत किस वर्ष अपनी मांग गांधी जी के नेतृत्व में कांग्रेस के मंच से उठाने के लिए राजी हुए थे? तो वो समय आपका था 1920 का। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि मुगल सम्राट अकबर ने मान सिंह को सूबेदार मानकर किस वर्ष झारखंड भेजा था? तो वो भी समय आपका था 1589 ईस्वी का, जिसमें मान सिंह को सूबेदार मानकर झारखंड भेजा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो है आपका कि 13वीं सदी में खुद को झारखंड का शासक घोषित करने वाले राजा जय सिंह किस राज्य के थे? तो ये आपके उड़ीसा राज्य के थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि दामोदर नदी का उद्गम किस पत्थर से होता है? तो ये आपका होता है छोटा नागपुर का पठार से। आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा कि आपको इस तरह से क्वेश्चन पढ़ना अच्छा लग रहा है या फिर आपको ऑप्शन चाहिए तो मैं ऑप्शन वाले भी क्वेश्चन को सॉल्व कराऊंगी। वैसे ऑप्शन वाले बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व हो चुके हैं, ये आपका फाइनल स्टडी है क्योंकि एग्जाम तो अब तक हो चुका होता लेकिन एग्जाम नहीं हुआ, इसलिए मैं आपको विदाउट ऑप्शन का दे रही हूँ क्वेश्चन, ताकि आप अच्छे से थोड़ा दिमाग लगा सके कि हाँ वाकई हम मतलब मैं कितना क्वेश्चन को जो है वो याद कर पाई हूँ या नहीं कर पाई हूँ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि हर्षवर्धन, जिसका काल 606 से लेकर 47 तक का था, के विस्तृत साम्राज्य में झारखंड का कौन सा छोटा राज्य शामिल था? तो इसमें आपका छोटा राज्य जो था वो आपका था कांजांगल, ठीक है, कांजांगल छोटा राज्य था, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि भारतीय कप्तान महेंद्र सिंह धोनी को सेना ने किस उपाधि से विभूषित किया था? तो वो आपके थे मादन ले कर्नल, यानी कि मादन लेफ्टिनेंट कर्नल। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पद्मश्री सम्मान से सम्मानित झारखंड के प्रथम आदिवासी का क्या नाम है? प्रथम आदिवासी का ये आपका क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो वो थे आपके JL Lakra. Next question है कि तसर उत्पाद में झारखंड का कौन सा स्थान है? तो तसर उत्पाद में झारखंड का स्थान जो है वो पहला है, याद रखिएगा, ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। झारखंड में कौन सा परमाणु खनिज पाया जाता है? तो देखिए झारखंड में परमाणु खनिज आपका पाया जाता है, सबसे ज़्यादा यूरेनियम पाया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस अनुसूचित जाति में साक्षरता दर सबसे कम है? जाति की बात पूछा जा रहा है ना, स्पेसिफिक जाति का, तो आपका हो जाएगा भूमिया जाति जिसमें साक्षरता दर सबसे कम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस मगध सम्राट ने इटखोरी में बौद्ध स्थलों का निर्माण कराया था? तो बौद्ध स्थलों का निर्माण कराया था महेंद्र पाल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि 12 अक्टूबर 2000 ईस्वी को केंद्र सरकार ने किस तिथि से झारखंड राज्य निर्माण के लिए अधिसूचना जारी की थी? किस तिथि की बात हो रही है, ये भी याद रखिएगा यहाँ पर ना। तो आपका था 15 नवंबर से निर्माण के लिए अनुसूचना जारी की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि उड़ीसा के किस शासक ने झारखंड के कुछ भाग पर कब्जा कर कुछ वर्षों के लिए अपना शासन स्थापित किया था? कुछ भाग और कुछ समय के लिए, तो वो आपका था कपिलेंद्र गजपति। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टाना भगत आंदोलन की शुरुआत किसने की थी? तो टाना भगत आंदोलन की शुरुआत की थी आपका जतरा उरांव ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 2011 ईस्वी की जनगणना के अनुसार झारखंड राज्य की कुल जनसंख्या भारत की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत था? तो ओनली फॉर ये था 2.72%। ये आपको याद रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट भी है, प्लस में बहुत बार एक क्वेश्चन रिपीट भी हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि झूमर, पाइका, नटुआ तथा अग्नि किसके प्रकार हैं? तो दो तो आपको समझ में आ रहा है कि ये क्या है, नृत्य है, और बाकी का भी दो है, इसे भी नृत्य में ही रखा जाता है, इसलिए किसका प्रकार हो जाएगा, एक प्रकार के नृत्य का प्रकार हो जाएगा, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि झारखंड में सबसे ऊंचे जलप्रपात का नाम क्या है? तो देखिए झारखंड में सबसे ऊंचा जलप्रपात जो है आपका लोथ है, जिसे बूढ़ा जलप्रपात भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस स्वतंत्रता सेनानी को अंग्रेजों ने 3 मार्च 1900 ईस्वी को चक्रधरपुर के जमकोपाई जंगल में सोते हुए गिरफ्तार किया था? तो वो थे आपके बिरसा मुंडा। ठीक है, अब इन्हें बोला जाता है कि उस समय इनकी मृत्यु भी हो गई थी, इन्हें मार भी दिया गया था अंग्रेजों के द्वारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि केंद्रीय खनन एवं ईंधन अनुसंधान संस्था झारखंड में कहाँ स्थित है? तो ये आपका स्थित है धनबाद में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस त्यौहार को झारखंड के बीज बोने के त्यौहार के रूप में जाना जाता है? तो वो त्यौहार आपका है स्रोहिन, जिसे बीज बोने के त्यौहार के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वच्छता कार्यों के लिए देश के किस राज्य को बेस्ट परफॉर्मिंग स्टेट का प्रमाण पत्र प्रदान किया गया है? किस राज्य की बात हो तो आपका है झारखंड राज्य की, इसे भी याद रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि किरिंग बापला किस जनजाति से संबंधित विवाह प्रथा है? देखिए किरिंग बापना एक प्रकार का विवाह है, तो ये किस से संबंधित है? तो ये आपका संथाल जाति से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि झारखंड के विश्व विजेता बनने वाले प्रथम शतरंज खिलाड़ी का नाम क्या था? झारखंड के बोला जाएगा ना प्रथम विश्व विजेता, तो वो थे आपके दीपसेन गुप्ता।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि लांस नायक अल्बर्ट एक्का को किस वर्ष भारत पाक युद्ध में वीरगति मिली थी? तो वो समय था आपका 1971 में जब इन्हें वीरगति मिली थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि ओ अजन्मा सुनो, ये एक तरह का काव्य है, के रचनाकार कौन है? तो इसके रचनाकार हैं आपके वचनदेव कुमार। नेक्स्ट क्वेश्चन है GEH church या फिर क्राइस्ट चर्च जो कि आपका 1855 में स्थापित हुआ था, ये कहाँ स्थित है? तो ये आपका स्थित है रांची में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि झारखंड का न्यूनतम नगरीय जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? न्यूनतम नगरीय वाला जिला पूछा गया है तो वह है आपका गोड्डा, जहाँ पे सबसे कम जनसंख्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोनार जल विद्युत केंद्र किस जिले में स्थित है? कौन सा जल? कोनार जल ना, तो ये आपका स्थित है हजारीबाग में, याद रखिएगा इसे ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि हुंडरू जल प्रपात किस नदी पर स्थित है? तो हुंडरू जल प्रपात जो है आपका स्थित है स्वर्णरेखा नदी पर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किसने 1917 ईस्वी में रांची में अंजुमन इस्लामिया एवं मदरसा इस्लामिया की नींव रखी थी? तो वो आपके थे अब्दुल कलाम आज़ाद, जिन्होंने अंजुमन इस्लामिया और मदरसा इस्लामिया की नींव रखी थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खड़गड़िया राज्य जो कि 15वीं सदी में स्थापित हुआ था के संस्थापक का क्या नाम था? तो ये है आपका हंसराज ना, हंसराज देव हैं जो खड़गड़िया राज्य के संस्थापक थे। किस सदी की बात हो रही है? तो ये 15वीं सदी की बात हो रही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो आपका कि टंगस्टन किस वर्ग का खनिज है? तो आपका टंगस्टन जो है आपका धात्विक खनिज है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि झारखंड में सबसे कम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो झारखंड में सबसे कम जनसंख्या वाला जिला आपका लोहरदगा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो है आपका कि राठौर राजपूतों ने सिंहभूम में राजवंश की स्थापना कब की थी? तो ये आपका राजवंश की स्थापना की थी 1693 ईस्वी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि हिंदू कैलेंडर के अनुसार सरहुल किस माह में मनाया जाता है? तो हिंदू कैलेंडर के अनुसार सरहुल जो है आपका चैत माह में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस स्थान पर अंग्रेजों ने जालियांवाला बाग की तर्ज पर गोलियां बरसाई थी? तो वो आपका था डोबरी पहाड़। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो है आपका कि झारखंड राज्य के लोगों में कितने जे का प्रयोग किया गया है? किस चीज़ का जे का प्रयोग किया गया? तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे टोटल 4 जे का प्रयोग किया गया है इसमें ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि मलेर किस जनजाति से संबंधित है? तो मलेर जो है आपका सोरिया पहाड़िया से संबंधित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो है आपका कि बौद्ध काल में कौन सी पहाड़िया श्रृंखला है जिसे झारखंड कहा जाता है? तो वो है आपका देवघर से पुरी तक की पहाड़ श्रृंखला जो कि आपका कहाँ स्थित है, उड़ीसा में स्थित है ना, पुरी जो कि आपका उड़ीसा में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और ये आपका इस पार्ट का लास्ट क्वेश्चन है ना, जो है आपका कि गिरिडीह स्थित किस स्थान पर बौद्धकालीन झारखंडी महादेव मंदिर स्थित है? तो ये आपका स्थित है राजधनवार में। ठीक है, तो इस तरह से आपका जीके मैराथन का पार्ट थर्ड जो है वो कंप्लीट होता है। अभी तक टोटल हम लोग 2 पार्ट को अच्छे से स्टडी कर चुके हैं। ये आपका अंतिम प्रहार है, इसीलिए मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा ऑप्शन देना परहेज कर रही हूँ। अगर आपको चाहिए ऑप्शन तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, लेकिन बिना ऑप्शन का भी क्वेश्चन पढ़िए, बहुत मजा आएगा। इसमें कोई एक्स्ट्रा क्वेश्चन नहीं है, कुछ भी नहीं है, बस आपका जो पहले प्रीवियस ईयर्स में क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं और जो भी क्वेश्चन हमेशा रिपीट होते हैं उन सारे क्वेश्चन को छांट करके इसमें लिखा गया है। तो इन सारे क्वेश्चन को आप अच्छे से स्टडी कीजिएगा। 100 में 90% चांस है कि क्वेश्चन आपका इससे मैच करेगा, क्योंकि इसमें टोटल क्वेश्चन का टारगेट हम लोगों का 300 का है। अभी तक हम लोग 100 क्वेश्चन को सॉल्व कर चुके हैं इन 3 पार्ट में। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक या फिर बोल सकते हैं एक इंपॉर्टेंट पार्ट के साथ, क्योंकि सारा क्वेश्चन इसमें आपका इंपॉर्टेंट ही है। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ इसे आप अपने फ्रेंड सर्कल में जरूर शेयर कीजिएगा और जितना हो सके उतना आप इन सारे क्वेश्चन को अच्छे से सॉल्व करने का कोशिश कीजिए। कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। Thanks for watching, like and subscribe Bright IQ।